हेलो फ्रेंड्स, तो आज एक बार फिर से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यूनिक सी नाश्ते की रेसिपी लेकर हम आए हैं। सिर्फ दो चम्मच तेल में बनने वाला ये नाश्ता देखने में जितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, आप इसे जब बनाकर खाएंगे तो इसका स्वाद और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। बच्चे हों चाहे बड़े हों, सबको ये बहुत पसंद आएगा। एक बार आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और इसे बनाना भी ना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, वज़न कम करना चाहते हैं, तब भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और साथ में हेल्दी भी है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक बोल ले लेंगे और उसमें हम डाल देंगे 1 कप बेसन। इसके बाद ले लिया है 2 चम्मच सूजी और फिर हम इसमें नमक डालेंगे। तो नमक आधा चम्मच लिया है, आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। आधा चम्मच यहाँ पे शुगर Powder यानी कि चीनी का Powder डालेंगे और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे कलर के लिए। फिर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका बैटर बनाएंगे। और फ्रेंड्स, इसका बैटर जो है वो पतला नहीं होना चाहिए या बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए। इसके लिए आप पहले थोड़ा-थोड़ा पानी डालें, इसका बैटर बनाएं। और अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। तो यहाँ पे 2 चम्मच नींबू का रस लिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच तेल। तो यहाँ पे मैंने रिफाइंड Oil लिया है। फिर इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, तो हमें इतना ही थिक बैटर रखना है। इसके बाद यहाँ पे ले लिया है ईनो। तो ईनो एक पैकेट लिया है और ईनो डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही ईनो डालेंगे तो आप देखेंगे कि बेसन एकदम बढ़िया से फूल जाएगा। अगर आप चाहें तो इसमें बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप ईनो डालते हैं तो बेसन बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाता है और इसका नाश्ता बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। अब यहाँ पे हमारा बेसन एकदम तैयार हो गया है। इसके बाद मैंने ले ली है 2 कटोरी। तो यहाँ पे थोड़े बड़े साइज़ की कटोरी है, तो आपके पास जिस साइज़ की हो आप ले सकते हैं। उसके बाद मैंने ले ली है 2 छोटी कटोरी। तो यहाँ पे मेरे पास पीतल की कटोरी थी, मैंने वही ले ली। अगर आपके पास स्टील की हो तो आप ले सकते हैं। फिर कटोरी को हम Oil से ग्रीस कर लेंगे और फिर बेसन का जो हमने बैटर बना कर रखा था उससे हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें डाल देना है। और ये जो बड़ी वाली कटोरी मैंने ली है, तो अगर आपके पास छोटी या बड़ी जिस साइज़ की भी है आप ले सकते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे मैंने कढ़ाई पहले ही गर्म कर ली थी और उसमें पानी डाल दिया था। एक स्टैंड रखेंगे और फिर उसके ऊपर हम कटोरी रखेंगे और इसे हम ढक करके लगभग 15 से 20 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे पकने देंगे। और अगर इसके कढ़ाई के लिड में अगर होल है तो उसे भी हम कवर कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। तो इसको पकने के लिए 15 से 20 मिनट का टाइम बहुत है। और ये देखिए 20 मिनट बाद ये एकदम पक चुका है। तो चाकू की हेल्प से हम इसे निकाल लेंगे। तो इस तरह से आप साइड साइड से इसे निकालें और एकदम आराम से निकालें, नहीं तो ये टूट जाएगा।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो लोगों के लिए बनाया है। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप बेसन की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब एक प्लेट में हम इस तरह से कटोरी को रखेंगे और हम इसे निकाल लेंगे और ये बहुत ही आसानी से निकल भी जाएगा। अब हम छोटी वाली कटोरी को निकाल लेते हैं। अब इसके बाद आप देखेंगे इसका शेप कितना बढ़िया आया है और कितना बढ़िया ये देखने में भी लग रहा है। एकदम अच्छे से ये पक चुका है। तो चलिए अब हम इसे तैयार करते हैं। तो इसमें हम डालेंगे कुछ सब्जियाँ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है टमाटर, खीरा और प्याज। अगर आप चाट के शौकीन हैं और आपको जैसे पापड़ी चाट वगैरह सब पसंद है तो आप इसमें चाट का सामान भी डाल सकते हैं। सब्जियाँ डाली है, ऊपर से डाल देंगे इसमें लाल और हरी चटनी। अगर आप चाहें तो सॉस डाल दीजिए, अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। फिर इसके ऊपर से हम डाल देंगे थोड़ी सी भुजिया और साइड साइड में हम चटनी डाल देंगे तो ये देखने में भी अच्छा लगेगा और खाएंगे तो इसका टेस्ट भी आएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा ये टेस्टी सा नाश्ता बनकर तैयार है। आपने देखा इसको बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप ना इसके अंदर आप और चीज़ों की स्टफिंग भी कर सकते हैं। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको जो भी पसंद है आप उसकी स्टफिंग इसमें कर दीजिए। और ये देखिए हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में ज़रूर शेयर करिएगा। और भी बहुत सारी यम्मी और टेस्टी रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। और ये देखिए ये हमारा हेल्दी और टेस्टी सा नाश्ता बनकर तैयार है। तो बने रहिए मेरे चैनल पे नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Take care.